आज मैं आपको 2023 के electrical quotation के बारे में बताने जा रहा हूँ। अगर आप एक इलेक्ट्रिकल प्रोजेक्ट के लिए quotation बनाना सीखना चाहते हैं तो आप सही जगह पर आए हैं। ये सिर्फ एक quotation format है। हो सकता है आपके एरिया में रेट अलग चल रहे हो, वहाँ के रेट अलग हो और मैं जो इसमें बताऊँ वो अलग हो, कहीं पर कम या कहीं पर ज़्यादा हो सकते हैं। अगर आप एक अच्छा quotation बनाना सीखना चाहते हैं तो इस video को लास्ट तक ज़रूर देखिए, आपके लिए बहुत ही काम का वीडियो होने वाला है। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है या वीडियो से कुछ सीखने को मिलता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि मैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लाते रहता हूँ। ये video में जो मैं quotation बताने वाला हूँ, जो इसमें रेट बताने वाला हूँ, वो अपने हिसाब से आप चेंज कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं हमारे कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ और देखते हैं हम आज का वीडियो। हेलो दोस्तों, मैं हूं रेहान खान और आप देख रहे हैं आपका अपना favourite YouTube channel electro junction. तो टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं।
तो यहाँ हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जिन लोगों को नहीं पता है, मेरे पिछले वीडियो जिन्होंने नहीं देखे हैं, उनको मैं जल्दी से शॉर्ट में बता देता हूँ कि यहाँ पर हमारे quotation में क्या-क्या होता है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले हेडिंग देना होता है, यहाँ पर आप जो काम कर रहे हैं वो देना होता है। यहाँ पर आप इमेजेस वगैरह लगा सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आप लोगो वगैरह लगा सकते हैं। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर दे देना है और यहाँ पर एड्रेस दे देना है। यहाँ पर फिर से एक बार आपको अपने काम के बारे में डिटेल में बता देना है। उसके बाद में यहाँ पर हमें quotation का, हमारा अगर इलेक्ट्रिक का quotation है तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक लिखा जाएगा, नहीं तो हमारा यहाँ पर जो है तो प्लम्बिंग का quotation है तो प्लम्बिंग लिखा जाएगा, और अगर सीसीटीवी कैमरे का है तो सीसीटीवी कैमरे का quotation लिखा जाएगा। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं इलेक्ट्रिक के quotation के बारे में। 2023 में कौन से रेट होते हैं या आपको कैसे quotation बनाना चाहिए। ये जो रेट मैं बता रहा हूँ ये हमारे एरिया के रेट है, हो सकता है आपके एरिया के रेट अलग हो। तो यहाँ पर रेट को आप कंसिडर कीजिएगा। यहाँ पर आप देख सकेंगे कि आपको रेट अगर पसंद आते हैं या आपके रेट एरिया में यही है तो आप इसी रेट के हिसाब से काम लीजिएगा, नहीं तो आपके एरिया में अगर कम रेट है तो वहाँ पर इसको आप चेंजेस कर सकते हैं और अगर ज़्यादा है तो वहाँ पर भी आप इसको चेंजेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ सबसे पहले सीरियल नंबर की। यहाँ पर है पहले ही कॉलम में सीरियल नंबर, उसके बाद में यहाँ पर है डिस्क्रिप्शन, यानी कि हमारा जो quotation में कौन-कौन सा हम काम करने वाले हैं उसके बारे में यहाँ पर बताया हुआ है। तीसरे नंबर पर है यहाँ पर यूनिट, और यूनिट के बाद में आता है रेट, यहाँ पर हम जो काम करेंगे उसका रेट कौन सा है, और यहाँ पर आता है क्वांटिटी, तो यहाँ पर हमारी जो जितना भी काम करेंगे उसकी क्वांटिटी यहाँ पर आ जाएंगी और यहाँ पर आ जाएगा ये अमाउंट। अमाउंट आने के बाद में मैं आपको एक चीज़ और बता दूंगा कि यहाँ पर ये जो हमारा quotation है ये फुल्ली ऑटोमेटेड है, यानी कि आपको अगर यहाँ पर आपने कहीं पर दस लाइट के पॉइंट का काम किया है। तो यहाँ पर मैं अगर इसमें दस लिख देता हूँ और यहाँ पर इसको क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर इसका ऑटोमेटिक टोटल यहाँ पर आ जाएगा, जैसे कि यहाँ पर दो हज़ार आ चुका है। उसके बाद में कहीं पर आपने पावर पॉइंट हमारे अगर 25 लगे हैं तो फॉर एग्जांपल यहाँ पर हम 25 ले लेते हैं। यहाँ पर मैंने 25 लिख दिया, उसके बाद में यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इसका रेट आ जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर अगर हमारी एमसीबी लग रही है तो एमसीबी हमारी जो लगेंगी तो वो अगर आठ पीस लग रहे हैं तो यहाँ पर मैंने इसमें आठ लिख दिया है तो यहाँ पर भी हमारा उसका टोटल आ चुका है। उसके बाद में यहाँ पर अगर हमारी टू पोल एमसीबी यानी कि आइसोलेटर एक कहीं पर लग रहा है तो यहाँ पर मैंने उसका ले दिया है, यहाँ पर भी उसका रेट आ चुका है। और अगर आप थ्री थ्री फेस या थ्री पोल की एमसीबी लगाते हैं तो वहाँ पर जितना भी मैं आपको जो quotation में बताऊंगा वो सभी ऐसे काम करेगा। तो यहाँ पर मैं जल्दी से इसको डिलीट कर देता हूँ और हम हमारे quotation की तरफ वापस आते हैं। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले बात करना चाहूँगा नंबर एक से लाइट पॉइंट जो है तो पर पीस के हिसाब से दो सौ रुपये। पावर पॉइंट अगर हमारा है यानी कि जो हम पावर पॉइंट चलाते हैं गीज़र और फ्रिज के लिए और उसके बाद में वॉशिंग मशीन के लिए और जितने भी हमारे हेवी जो इक्विपमेंट्स होते हैं उनके लिए पावर पॉइंट को दिया जाता है। तो यहाँ पर पर पीस के हिसाब से दो सौ पचास रुपये लिए जाएंगे, यानी कि जो हमारा सर्किट होता है उसकी जो वायरिंग होती है दो सौ पचास रुपये इसमें हमारा इंक्लूड रहेगा। उसके बाद में यहाँ पर अगर हम एमसीबी की बात करें तो एमसीबी की जो फिटिंग होती है एमसीबी बॉक्स में लगाने के लिए उसके एक सौ पचास रुपये लिए जाते हैं। उसके बाद में थ्री पोल एमसीबी अगर कहीं हम लगा रहे हैं तो यहाँ पर हमें एक पीस जो लगाएंगे वो दो सौ पचास रुपये के हिसाब से लगाएंगे। थ्री पोल एमसीबी लगा रहे हैं तो तीन सौ पचास रुपये के हिसाब से लगेंगी। फोर पोल अगर एमसीबी लगा रहे हैं तो पाँच सौ रुपये के हिसाब से लगेंगी। उसके बाद में यहाँ पर हम बात करते हैं रिवर्स फॉरवर्ड अगर सिंगल फेस का लगा रहे हैं तो यहाँ पर हम पाँच सौ रुपये लेंगे। रिवर्स फॉरवर्ड अगर तीन थ्री फेस का लगा रहे हैं तो यहाँ पर छः सौ पचास रुपये लेंगे। सिंगल फेस की हम आर सी सी बी लगा रहे हैं तो छः सौ पचास रुपये, थ्री फेस की अगर आर सी सी बी लगा रहे हैं तो बारह सौ रुपये। उसके बाद में यहाँ पर हम बात करेंगे मोटर स्टार्टर यानी कि मोटर का जो बोरवेल का जो मोटर होती है या उसके बाद में हम कहीं पर जो पंप की वायरिंग करते हैं तो वहाँ पर हम इसके चार सौ रुपये तक ले सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर हम वायर की बात करें तो यहाँ पर हमारा जो वायर है वो वन एम एम का अगर लगता है, लाइट का जो पॉइंट होता है जो हम स्विच बोर्ड से लेकर लाइट तक के लगाते हैं जो उसमें वायर लगता है उसके अलग से पैसे लिए नहीं जाते हैं। जो मैंने आपको पहले नंबर पर बताया है लाइट पॉइंट वो इसके अंदर ही इंक्लूड रहेगा। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ ये अलग से अगर वायर कहीं पर लग रहा है तो इसके अलग से चार्जेस लिए जाएंगे। उसके बाद हम यहाँ पर बात करते हैं वन पॉइंट फाइव वायर जो लगता है हमें वो पाँच रुपये स्क्वायर फीट के हिसाब से यानी कि रनिंग फीट के हिसाब से लिया जाएगा। टू पॉइंट फाइव का छः रुपये रनिंग फीट के हिसाब से लिया जाएगा। फोर एम एम का आठ रुपये रनिंग फीट के हिसाब से लिया जाएगा। सिक्स एम एम का अगर लगा रहे हैं तो दस रुपये रनिंग फीट के हिसाब से लिया जाएगा। दस एम एम का अगर लगा रहे हैं तो पंद्रह रुपये रनिंग फीट के हिसाब से लिया जाएगा।
उसके बाद में हम यहाँ पर बात करते हैं 2.5 केबल थ्री कोर जो आता है वो यहाँ पर छः रुपये रनिंग फिट के हिसाब से लिए जाएगा। फोर एम एम का जो केबल हम एसी वगैरह के लिए लगाते हैं वो आठ रुपये रनिंग फिट के हिसाब से लिया जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर हम बात करें तो सिक्स एम एम का जो केबल होता है थ्री प्लस फोर, तो यहाँ पर हम दस रुपये रनिंग फिट के हिसाब से ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम बात करें दस एम एम जो केबल होता है वो पंद्रह रुपये रनिंग फिट के हिसाब से ले सकते हैं। आर जे सिक्स जो केबल होता है वो तीन रुपये रनिंग फिट और टेलीफोन जो केबल होता है वो छः रुपये रनिंग फिट के हिसाब से ले सकते हैं। कैट सिक्स जो केबल होता है वो छः रुपये रनिंग फिट के हिसाब से ले सकते हैं। कैमरा केबल अगर कहीं पर हम वायरिंग में पीओपी वगैरह में कहीं पर हमारे ही हाथ से पार्टी अगर लगाना चाहती है तो वहाँ पर हम कैमरा केबल का दस रुपये रनिंग फिट लेंगे। उसके बाद में सीलिंग फ़ैन की अगर हमें फिटिंग करना है तो उसके दो सौ रुपये के चार्जेस अलग लिए जाएंगे। पॉइंट के अलावा पॉइंट तो जो हमने दो सौ रुपये के हिसाब से जो लाइट पॉइंट हमने गिन लिया है वो अलग रहेंगे, लेकिन अगर हम कहीं पर फ़ैन को, सीलिंग फ़ैन को अलग से फिटिंग कर रहे हैं तो उसके यहाँ पर हमें चार्जेस दो सौ रुपये अलग से लिए जाएंगे। उसके बाद में वाल फ़ैन का भी ऐसे ही है, वाल फ़ैन की अगर हम कहीं अलग से फिटिंग कर रहे हैं तो एक के दो सौ रुपये लिए जाएंगे। अगर एग्जॉस्ट फैन की फिटिंग कर रहे हैं तो तीन सौ रुपये लिए जाएंगे। और अगर एंकर बोल्ट हम लगा रहे हैं, कहीं पर फ़ैन के लिए एंकर बोल्ट लगाया जाता है तो दो सौ रुपये उसके अलग से लिए जाएंगे। उसके बाद यहीं पर हम बात करते हैं पोर्च लाइट अगर कहीं लगा रहे हैं तो तीन सौ रुपये रनिंग फिट के हिसाब से लेना चाहिए। अगर एसी का जो पॉइंट है मीटर से लेकर यानी कि एमसीबी बॉक्स से लेकर हमें जहां पर एसी का पॉइंट है वहां से अलग से केबल डालना है या अलग से उसका पॉइंट ले जाना है, या फिर हम एमसीबी बॉक्स से एसी तक के जो वायरिंग में लेते हैं वो अगर हमने उसके अंदर जो हमने वायर गिना है उसके अंदर हमने इंक्लूड नहीं किया है, या आप अलग से एक एसी का ही पॉइंट ले जा रहे हैं, आप दूसरी वायरिंग नहीं कर रहे हैं या पहले से की हुई है वहाँ पर, तो हमें उसके पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये तक लेना चाहिए। आप अपने एरिया में रेट पता कर सकते हैं, हो सकता है आपके एरिया में रेट कम भी हो या ज़्यादा भी हो, ये प्रॉपर किसी भी एरिया के रेट नहीं है, आप अपने लोकल एरिया में लोकल जो रेट होंगे वहाँ पर पता कर सकते हैं। इन्वर्टर अगर कहीं फिटिंग कर रहे हैं तो उसके सात सौ रुपये लिए जाते हैं। अर्थिंग का जो है तो वहाँ पर पंद्रह सौ रुपये अगर केमिकल वाला अर्थिंग बना रहे हैं तो उसके पंद्रह सौ रुपये लिए जाएंगे। और अगर आपको नहीं पता है कि केमिकल का अर्थिंग कैसे बनता है तो हमारे चैनल पर वीडियो आया हुआ है, वो आप देख सकते हैं, उसमें प्रॉपर तरीके से उसका पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताया हुआ है, तो वो आप ज़रूर वीडियो देखिएगा। उसके बाद में यहाँ पर हम बात करते हैं गेट लाइट फिटिंग की। अगर जो हम गेट लाइट लगाते हैं वो दो हम लगाते हैं गेट लाइट, तो यहाँ पर हम छः सौ रुपये लिए जाएंगे उसके। स्ट्रिप लाइट अगर कहीं हम लगा रहे हैं पीओपी में, स्ट्रिप हमें कहीं लगाना है या प्रोफाइल वगैरह लगाना है तो उसके अंदर जो स्ट्रिप होती है वो पंद्रह रुपये रनिंग फीट के हिसाब से ली जाती है। ट्यूब लाइट अगर कहीं फिटिंग करना है तो उसके एक सौ पचास रुपये अलग से लिए जाएंगे। स्ट्रीट लाइट जो होता है जो हम बाहर लगाते हैं बाहर के एरिए में, उसके तीन सौ रुपये लिए जाते हैं। सिंगल फेस का अगर मीटर शिफ्टिंग करना है आपको एक जगह से निकाल कर दूसरी जगह लगाना है तो यहाँ पर उसके चार सौ रुपये लिए जाते हैं। उसके बाद में यहाँ पर हम बात करें थ्री फेस मीटर के बारे में तो पाँच सौ रुपये थ्री फेस के मीटर के शिफ्टिंग के हो जाते हैं।
कंसील्ड मेटल बॉक्स जो हम फिटिंग करते हैं, यानी कि जो झरी में हम फिटिंग करते हैं, जहाँ पर छपाई होने से पहले, प्लास्टर होने के पहले जो मेटल बॉक्स फिटिंग करते हैं हम कंसील्ड वाला, उसके पचास रुपये पर पीस के हिसाब से लिए जाते हैं। पीओपी लाइट की अगर कटिंग करना है हमें उसके चालीस रुपये लिए जाएंगे। अगर पीओपी वाला कट नहीं करके दे रहा है, वैसे तो पीओपी वाले को ही कट करना चाहिए जितने भी लाइट के गाले होते हैं, अगर वो नहीं कट कर रहा है तो उसके हम अगर अलग से कर रहे हैं तो उसके चालीस रुपये पर पीस के हिसाब से लिए जाते हैं। उसके बाद में यहाँ पर हम बात करें पच्चीस एम एम की जो हम इलेक्ट्रिक की झरी करते हैं उसके बीस रुपये रनिंग फिट के हिसाब से लिए जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पर अगर हम कहीं एंगल लगा रहे हैं, लाइन का जो एंगल होता है उसकी फिटिंग कर रहे हैं या वहाँ पर हम एंकर बोल्ट लगा रहे हैं, उसके दो सौ रुपये लिए जाएंगे। सरफेस लाइट फिटिंग करना है हमें तो उसके दो सौ रुपये लिए जाएंगे। कहीं पर हमें होम थिएटर फिटिंग करना है तो उसके पाँच सौ रुपये लिए जाएंगे। उसके बाद में हमें टीवी अगर फिटिंग करना है तो उसके छः सौ रुपये लिए जाएंगे। स्लैब की अगर हमें पाइपिंग करना है, पाइप ड्रॉप करना है तो उसके हम दो हज़ार रुपये तक ले सकते हैं, यानी कि जो एक हज़ार स्क्वायर फीट का स्लैब अगर होगा तो उसके हम दो हज़ार रुपये लेंगे। वन वैट के एलईडी लाइट जो होता है उसके हम एक सौ पचास रुपये लेंगे। प्रोफाइल की जो फिटिंग होती है विद स्ट्रिप के साथ में उसके तीस रुपये रनिंग फिट के हिसाब से लिए जाते हैं। केसिंग पट्टी अगर कहीं हम कर रहे हैं तो पंद्रह रुपये रनिंग फिट में हम उसकी जो फिटिंग होती है वो कर सकते हैं। ओल्ड अगर रिमूव हमें वायरिंग करना है किसी घर में कहीं पर पुरानी वायरिंग को निकाल कर नई वायरिंग वहाँ पर करना है तो उसके हम पंद्रह रुपये स्क्वायर फीट के हिसाब से लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर हमें टू वे लाइट के जो पॉइंट होते हैं, टू वे और फोर वे जो नए लाइट अभी डिज़ाइनिंग में जो आ रहे हैं उसके एक सौ पचास रुपये हम ले सकते हैं। छः एम्पियर का जो सॉकेट होता है वो आधे पॉइंट में गिना जाता है, तो यहाँ पर हम उसके सौ रुपये ऐड कर लेंगे। और अगर सोलह एम्पियर का जो सॉकेट होता है वहाँ पर हम उसकी जो पॉइंट दे रहे हैं तो यहाँ पर हम उसके आधा पॉइंट ऐड कर लेंगे, यानी कि इसके दो सौ रुपये हो जाएंगे। डोरबेल अगर कहीं हम लगा रहे हैं तो उसका एक पॉइंट हो जाएगा, तो इसके हम दो सौ रुपये लेंगे। इंडिकेटर अगर किसी बोर्ड में लगाना है हमें तो वहाँ पर हमारा आधा पॉइंट हो जाएगा, वहाँ पर हम उसके सौ रुपये लेंगे। टू वे स्विच अगर एक पेयर में लगाना है हमें, यानी कि दो स्विच लगेंगे टू वे के, उसके हम यहाँ पर तीन सौ रुपये लेंगे। और अगर हम फ़ैन रेगुलेटर लगाते हैं तो फ़ैन रेगुलेटर का आधा पॉइंट होता है, उसके हम सौ रुपये यहाँ पर लेंगे। अगर आपको ये quotation की ज़रूरत है, इस कॉपी की ज़रूरत है, तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं, या मैं इसका लिंक आपको डाउनलोड कर नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से भी आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। और आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको इस वीडियो से क्या सीखने को मिला है, आपको ये वीडियो पसंद आया है या नहीं आया है। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको ऐसे ही अगले वीडियो देता रहूँ तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, या आप और दूसरे कौन से टॉपिक देखना पसंद करते हैं तो मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताइए।
तो ये थी 2023 के एक electrical quotation के बारे में कुछ जानकारी। अगर आप भी इलेक्ट्रिकल प्रोजेक्ट ले रहे हैं और आपके पास में quotation नहीं है, आपको नहीं आता है कि quotation कैसे बनाया जाता है, और अगर आपको इस quotation कॉपी की ज़रूरत है तो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में ये लिंक लगा दूंगा, वहां से आप इस format को डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें आप अपने rate को चेंजेस कर सकते हैं। अगर आपको इस video से कुछ ना कुछ सीखने को मिला है तो video को लाइक करना ना भूले, और अगर आप चैनल पर नए आए हैं और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखना पसंद करते हैं इलेक्ट्रिक और प्लम्बिंग के बारे में, तो मैं यहाँ पर आपको बहुत इन्फॉर्मेटिव जानकारी देते रहता हूँ, नई नई जानकारी बताते रहता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और अगर आपको लगता है कि आपके किसी दोस्त को ऐसी जानकारी की जरूरत है, इस video की जरूरत है, तो उस व्यक्ति तक इस video को शेयर जरूर कीजिए। तो मिलते हैं और एक नए video में और एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद, thank you.